दोस्तों, इस video के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं masane ki garmi के बारे में, यानी कि यूरिनरी ब्लैडर के अंदर गर्मी के बारे में, मूत्रपिंड के गर्मी के बारे में इस video के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं। pet ki garmi, यानी कि दोनों ये अलग-अलग चीजें हैं, लेकिन pet ki garmi अगर आपकी बढ़ती है तो आपके मसाने के अंदर भी गर्मी बढ़ जाती है थोड़े दिनों के बाद। तो इन दोनों ही चीजों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि pet ki garmi और masane ki garmi दोनों से बचना है। दोनों की प्रॉब्लम्स जब बढ़ती है तो अलग-अलग प्रॉब्लम्स आती है, जिसके बारे में हम लोग इस video के अंदर बात करने वाले हैं। वो क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, कैसे आप इससे निजात पा सकते हैं, आपको क्या-क्या करना पड़ेगा, इन सब के बारे में हम लोग इस video के अंदर बात करेंगे। तो इसे समझने के लिए आप इस video को लास्ट तक देखते रहें। पहली बार चैनल पर हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, ताकि हमारी सारी नई video की इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे, क्योंकि इस type की बहुत सारी इंफॉर्मेटिव video मैं लेकर के आता रहता हूं जो आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकती है। और दोस्तों, आप लोगों के कमेंट के माध्यम से, लाइक के माध्यम से बहुत सारा हेल्प मिल रहा है, बहुत सारा प्यार मिल रहा है, इसके लिए मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया करता हूं। इसी तरीके से अपना प्यार बनाए रखें, हम एक से एक वीडियोस आपके लिए लेकर के आते रहेंगे। तो आइए दोस्तों, हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं pet ki garmi के बारे में, क्योंकि pet ki garmi जब बढ़ेगी तो बाद में चल करके आपके मसाने की गर्मी जो है आपकी ऑटोमेटिक बढ़ जाएगी, यानी कि यूरिनरी ब्लैडर के अंदर गर्मी बढ़ जाएगी, जो कि बहुत समस्या करने लग जाती है। तो पहले अगर pet ki garmi बढ़ती है तो तमाम तरह की समस्याएं आने लग जाएगी, जैसे भोजन का pachan सही से ना होना, khatti dakare aana, Ulti jaisa सेंसेशन होना, और उसके अलावा पेट के अंदर जलन, सीने के अंदर जलन, त्वचा से संबंधित तमाम तरह की प्रॉब्लम्स जैसे दाग धब्बे, पिंपल्स वगैरह बनने लग जाना, इस type की जो है तमाम समस्याएं आपको बढ़ने लग जाएंगी। लेकिन वहीं पर जब pet ki garmi बढ़ेगी तो वो ट्रांसफर हो जाती है मसाने के अंदर आपके, यानी कि यूरिनरी ब्लैडर के अंदर जो है वो गर्मी बढ़ जाती है। और जब वहां पर गर्मी बढ़ जाएगी, यानी कि मसाने के अंदर जब गर्मी बढ़ जाती है, तो आपकी पर्सनल प्रॉब्लम बहुत ही ज्यादा बढ़ जाती है, जैसे वीर्य का पतलापन होना, यानी वीर्य पतला हो जाएगा बिल्कुल भी, पेशाब के समय या कभी भी चिपचिपा पदार्थ का निकलना, स्वप्न दोष जैसे होने लग जाना, शीघ्र पतन जैसी समस्याओं का बढ़ जाना, या फिर किसी लड़की से बात कर रहे हैं, यहां तक फोन पर भी बात कर रहे हैं तो उस वक्त जो है वीर्य निकल जाना या फिर चिपचिपा पदार्थ का स्राव होना, इस type की समस्याएं बहुत ज्यादा बढ़ जाती हैं। और ये खास करके उन बच्चों को जिनकी एज 15 से 25 साल है, इस एज के अंदर बहुत ज्यादा देखने को मिल रही हैं। तो इन सबसे बचने के लिए एक्चुअली थोड़ा सा सेंसिटिव मैटर है। प्रॉब्लम यह है कि बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं, उसका रिप्लाई देना हमारा कर्तव्य बनता है। अगर हम नहीं बताएंगे, आप लोग हमसे नहीं पूछेंगे तो आखिर में किससे पूछेंगे? लोग बहुत ही परेशान रहते हैं, लेकिन किसी से कह नहीं पाते। डॉक्टर के पास जाना चाहिए लेकिन नहीं जा पाते हैं, वो लोग कह नहीं पाते हैं। तो मैं बताने के लिए हूं, इन सारी प्रॉब्लम्स का 100% सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा, बस तरीका सही इस्तेमाल कीजिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं pet ki garmi को निकालने के लिए आपको क्या करना चाहिए। पेट आपका ठंडा रहने लग जाएगा तो ऑलरेडी धीरे-धीरे जो आपका masane ki garmi है वो भी सही होगी। तो उसके लिए आपको क्या करना है, दिन में पानी का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करना है। कुछ लोग बहुत ही कम पानी पीते हैं, जब तक प्यास नहीं लगेगा तब तक पानी नहीं पीते हैं। पानी दिन भर में छः से सात गिलास आप पानी जरूर पिएं। कुछ टाइम रुक रुक करके, ऐसा नहीं है कि दिन भर का एक ही बार एक से दो बार में कोटा भाग पूरा कर लीजिए, ऐसा नहीं है। एक एक घंटे में एक सिस्टम बना लीजिए कि आपको पानी पीना चाहिए। दिन भर में छः से सात घंटे के अंदर जो है छः से सात गिलास आपको पानी जरूर पीना चाहिए। कुछ लोग कहेंगे कि बार बार बाथरूम जाना पड़ता है, तो आदत बनाइए, बाथरूम जाना ही तो जरूरी है। बाथरूम जाएंगे तभी जो है आपकी गर्मी है वो निकलेगा, तो उससे आप ना डरें, आप जरूर आदत बनाएं। और जिनको अगर पहले से आप ज़्यादा पानी नहीं पीते हैं और जैसे ही पानी स्टार्ट करेंगे तो आपको बाथरूम जल्दी जल्दी आएगा, लेकिन धीरे धीरे जो है इसकी आदत आपको पड़ने लग जाएगी और इस समस्या से आपको निजात मिल जाएगा। उसके बाद जो है भोजन से पहले जो भी आप भोजन करते हैं उसके अंदर कच्ची चीजें, खास करके गर्मियों में कच्ची चीजें ज्यादा खाएं, यानी कहने का मतलब सलाद। दिन के खाने में जो है आप खीरा वगैरह का इस्तेमाल ज्यादा से ज्यादा करें, खीरा, कच्ची चीजें, मूली, गाजर वगैरह। ये जो सलाद होता है ये बहुत ज्यादा जरूरी है। जब भी आप भोजन करते हैं तो पहले सलाद को खाइए। आयुर्वेद कहता है कि पहले सलाद खाइए, फिर फल फ्रूट्स वगैरह है उसको खाइए, उसके बाद पका हुआ भोजन खाइए। तो ये जो है आपके लिए बहुत अच्छा होगा। पेट के अंदर आपका जो भी भोजन कर रहे हैं उसका पाचन सही से होगा तो पेट के अंदर गर्मी पैदा नहीं होगी। उसके बाद सुबह उठते ही दो से तीन गिलास खाली पेट जो है पानी पीना बहुत ज्यादा जरूरी है। सुबह बासी मुंह, उसके अंदर अगर आप शहद मिला लेते हैं तो और अच्छी बात है। पेट को साफ करना है, पेट साफ नहीं हो रहा है तो उसके अंदर आधा नींबू निचोड़ दीजिए, जबरदस्त लाभ होगा, पेट साफ होगा, गर्मी ऑटोमेटिक दूर होगी। उसके बाद जो है औषधि के तौर पर अगर हम बात करें कि आपको क्या करना है तो जबरदस्त आयुर्वेद में इसके लिए बताया गया है, आपको Gond Katira का सेवन करना है, बहुत बेहतरीन काम करता है। इससे रात में जो है आप भिगो दें, डेली यूज करना है आपको तो थोड़ा सा ज्यादा मात्रा में भी आप जो है इसको भिगो सकते हैं। Gond Katira मार्केट में सही आपको लेकर के आना है मार्केट से। कुछ बहुत ही ज्यादा डार्क कलर के होते हैं वो नहीं चाहिए, जो ज्यादा सफेद हो वो सही Gond Katira होता है। तो Gond Katira लेकर के आए, अच्छे ब्रांड का मैं कोशिश करूंगा, जो बेहतर होगा मैं लिंक देने की कोशिश करूंगा, आप वहां से मंगा सकते हैं। Gond Katira को किसी भी डब्बे के अंदर जो है आप भिगो दीजिए, करीब जितना भी आप डालते हैं एक मुट्ठे के आसपास डालेंगे तो उसका तीन गुना के आसपास जो है आपको पानी की जरूरत पड़ती है। देख लीजिए डब्बे में कितना कहां तक पहुंचा है आपका Gond Katira, और उससे तीन गुना पानी बढ़ा करके डाल दीजिए, वो पूरे रात में फूल जाएगा। और ये फूला हुआ आप जो है तीन चार दिन तक रख भी सकते हैं, दिक्कत नहीं है, फ्रिज के अंदर रखिए। और यूज करने के तरीके की बात करें तो आप इसको दो टाइम यूज कीजिए। दूध को गर्म करके यानी उबाल करके बिल्कुल ठंडा कर लीजिए, गर्म दूध नहीं पीना है, ध्यान रखेंगे, बिल्कुल ठंडा कर लीजिए। और उसके अंदर एक गिलास दूध के अंदर डेढ़ से दो चम्मच जो है आप Gond Katira डालें और उसको मीठा करने के लिए आपको धागे वाली मिश्री डालना है। धागे वाली मिश्री डाल करके उसको मिक्स कर दीजिए, वाकई क्या गजब का स्वाद आपको मिलने वाला है, जबरदस्त स्वाद बनेगा। और उसको जो है आप थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा तो आप चम्मच से खा भी सकते हैं, और ज़्यादा गाढ़ा नहीं है तो उसको एज ए खीर की तरह आप उसको पी भी सकते हैं। इतना ज़बरदस्त काम करता है कि ये आपके पेट से, मसाने से, शरीर के कोने-कोने से जो है गर्मी को निकाल करके ये बाहर कर देगा। ज़बरदस्त काम करता है। सुबह नाश्ते के बाद और रात्रि के भोजन के आधे घंटे बाद जो है आप इसका सेवन करें। इस टाइप की जो पेट से रिलेटेड तमाम जो समस्याएं हैं, स्किन से रिलेटेड जो समस्याएं हैं, ये सब जो है धीरे-धीरे ख़त्म हो जाएंगी और आपका डाइजेशन फिट हो जाएगा। और ये एक्चुअली masane ki garmi हो या फिर आपके pet ki garmi हो, आपके स्किन की गर्मी हो, दाग धब्बे पिंपल्स वगैरह आते हैं, वो सारी प्रॉब्लम्स को ख़त्म करेगा। नाइटफॉल अगर आपको हो रहा है, शीघ्र पतन जैसी समस्याएं हो रही हैं, तो इन सारी चीज़ों में ये जो है ये बहुत अच्छा काम करता है, यानी कि पेट आपका ठंडा हो जाएगा तो ये सारी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। लेकिन इन सब के बाद भी अगर प्रॉब्लम्स बढ़ गई है, सही नहीं हो रही है, जिनका नाइटफॉल नहीं रुक रहा है, शीघ्र पतन जैसी समस्याएं हैं, वीर्य पतला हो गया है, चिपचिपा पदार्थ आने की शिकायत रह रही है, बाथरूम जाते हैं तो आने की शिकायत रहती है, इस टाइप की जो प्रॉब्लम है जिनको, तो अगर थोड़ा मोड़ा प्रॉब्लम है, साधारण प्रॉब्लम है, तो उनको ये जो है Amla Churna से ही सही हो जाएगा मात्र कुछ दिनों के अंदर। अगर ये प्रॉब्लम की शुरुआत ही हुई है तो आप सुबह सुबह खाली पेट जो है एक चम्मच Amla Churna, एक चम्मच शहद में अच्छे से मिला करके आप इसको चाटना शुरू कर दीजिए। और शाम को जो है भोजन से आधे एक घंटे पहले एक बार और दिन में दो बार आप इसको लेना शुरू कर दीजिए। अगर प्रॉब्लम की स्टार्टिंग ही हुई है तो मात्र इसी से बिल्कुल भी रुक जाएगा और ये प्रॉब्लम आपकी खत्म हो जाएगी। इसके अलावा जो लोग पित्त प्रकृति के हैं, परमानेंट इलाज के लिए, हमेशा के लिए सही करने के लिए, उस आपको क्या करना चाहिए कि सुबह सुबह खाली पेट जो है एलोवेरा जूस और Amla Juice 20 से 30 एम एल दोनों को गुनगुने पानी में मिक्स करके आपको जरूर पीना चाहिए। नॉर्मल पानी में, गर्मी है तो आप नॉर्मल पानी में पीजिए और सर्दी है तो आप उस गुनगुने पानी में डाल करके इन दोनों को पीजिए। जबरदस्त लाभ होता है पित्त प्रकृति के लोगों के लिए, ये बहुत अच्छा काम करता है। आपका डाइजेशन सुधरेगा, आपके स्किन के लिए, ओवरऑल आपके पूरे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा काम करता है। ये जरूर लेना चाहिए। काफ़ी दिनों से जो लोग परेशान हैं, पित्त प्रकृति के हैं और ये सब समस्याएं बढ़ती जा रही हैं, तो ये सब सारी समस्याओं के लिए आप इसको 2 से 3 महीने जरूर पीना चाहिए। और ये चाहें तो ये दवा नहीं है, आप परमानेंटली भी आप इसको चला सकते हैं। इसमें से जो आपको सुविधा लगे वो आप कर सकते हैं। उसके बाद जो है जो लोग बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं, शीघ्र पतन से परेशान हैं, नाइटफॉल से परेशान हैं, यानी स्वप्न दोष से परेशान हैं, उनके लिए आयुर्वेद के अंदर शतावर सबसे बेहतरीन औषधि बताई गई है। उसके लिए आपको क्या करना है, दूध को उबाल करके बिल्कुल भी ठंडा कर लें।
या फिर आप जो है दूध जब उबाल रहे हैं तो उसी के अंदर एक चम्मच जो है आप सतावर डाल दीजिए। सतावर चूर्ण आता है, सतावर चूर्ण ही आपको यूज करना है, जो पतंजलि में भी मिल जाता है, कई सारे ब्रांड में भी मिल जाता है। सतावर चूर्ण को जो है उसके अंदर डाल करके भी उबाल सकते हैं, जैसी आपकी सुविधा हो वो आप उबाल सकते हैं। दूध वो गाढ़ा हो जाएगा, एक चम्मच जैसे डालें खीर की तरह गाढ़ा हो जाएगा अगर उसके साथ उबाल दे रहे हैं तो। उसके बाद उस दूध को बिल्कुल ठंडा हो जाने दीजिए, गर्म आपको दूध कभी भी नहीं पीना है, ध्यान रखेंगे। रात को भोजन के आधे घंटे बाद सोने से पहले आपको पीना है, इसको ठंडा करके, बिल्कुल भी ठंडा करके पीना है। ज़बरदस्त लाभ करता है। इस टाइप की जितनी सारी प्रॉब्लम्स हैं उसके अंदर ये सुधार लेकर के आता है और बहुत अच्छा काम करता है। उसके अलावा जो रात का भोजन करते हैं खूब दबा करके मत खाइए, कहने का मतलब हल्का भोजन कीजिए, ये नहीं कि पूरा दबा करके खा रहे हैं, तो इस टाइप की प्रॉब्लम्स आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगी। रात को जब भी सोने जाते हैं तो हाथ पैर धो करके गीले पैर के साथ सोइए, बाद में इसको बहुत अच्छा आराम मिलता है। और ये सारी चीज़ें अगर आप करते हैं तो masane ki garmi बाहर तो निकलेगी ही, शरीर की भी गर्मी बाहर निकलेगी और धीरे धीरे ये सब सारी प्रॉब्लम्स आपके पेट की जो समस्या है या फिर masane ki garmi की जो समस्या है वो खत्म हो जाएगी और आप एक स्वस्थ पर्सनालिटी में उभर करके आएंगे और एक स्मार्ट व्यक्ति दिखेंगे। तो ये सारी समस्या जब पेट सही रहेगा तो आप पूरा तंदुरुस्त रहेंगे, आपके चेहरे पर कांति बनी रहेगी, आप एक स्मार्ट पर्सन नजर आएंगे। तो क्यों ना करें हम ऐसा छोटा छोटा उपाय है जिससे आपको बड़े बड़े फायदे होते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो इन्फॉर्मेशन कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, हमें सपोर्ट करने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।